बंदे पुर्सोत्म। अनन्त आसिरवाद का अधिकारी कौन है। स्रिशी ठाकुर्जी से एक भक्त ने प्रस्न किया कि अनन्त आसिरवाद का अधिकारी कौन है। सिर्शिठाकुर्जी ने कहा कि मैं कहता हूं कि उशाय निशाय मंत्र साधन चलाए फिराए जब यधा समय इश्ट निर्देश मुर्थ कराई तब यह सामान्य चीज जितना भ्यास में रहे तो वह अनंत आसिरवात का अधिकारी होगा भीतर का यदि योगान ठीक रहे वो बाहर का चलन स्वतह ठीक रहता है यह सब उच्साह उद्दीपना आनंद इस्फुर्त नाम परायरता ध्यान सीलता गुरु मुखीनता के माध्यम से आता है इससे मन चंगा रहता है एवों हिर्दे हमेशा भरा रहता है वैद जिस प्रकार रोगी को औसधी देती हैं मेरे द्वारा दिया गया नाम भी औसधी है जो जितना निष्ठा के साथ करेगा उतना उसे फल मिलेगा मैंने करके देखा है गुरु के प्रतितान के साथ जो जितना ठीक से नाम ध्यान करेगा उसके अंतर में सोई गुणावली खुल जाएगी नाम ध्यान के साथ साथ कर्म भी चाहिए अनिथा मनस्य निथर हो जाएगा जिसका सेंसरी नर्व बोध असनाय एवं मोटर नर्व कर्म असनाय सामान रूप से एक्टिव सक्रिय है उसका व्यक्तत्व वज्वल रहता है सभी के मूल में है स्रेय निष्ठा भक्त ने जिग्यासा किया कि देखा जाता है कि किसी किसी का दुर्भोग बढ़ जाता है सिठाकुर जी ने कहा कि इसका अर्थ है कि मजबूत अपकर्म का फल सिग्र बाहर आ रहा है वह यदी निष्ठा के साथ कर्म करता रहे तो वह स्वस्ति का अधिकारी होगा ही आलोचना प्रसंग दसमखंड दिनांग 31948 जाय गुरू